ए निकले हैं शेजादे दुनिया को दिखाने आए हैं हम दिवाने फिर से गेम उठाने पूछो ना ये कैसी रात होगी आज हर सुच आरो तरफ होगी अपनी बात फिर सीटी बजेगी स्टेजी सजेगा और ताली बजेगी अखेल जमेगा फिर सीटी बजेगी स्टेज सजेगा और आली बजेगी अब खेल जमेगा लालालालाला खेल ये ऐसा के दिल ने संभल पाए देख के तेरी जा निकल जाए रोकना जाओ ये दो न रुकेंगे हम मार के बाजी ये रहेंगे हम जीत हो या हार हो दिल में अपन प्यार हो नाच नाच जूम जूम गले मिलेगे फिर सीटी बजेगी स्टेज सजेगा और आली बजेगी अब खेल जमेगा पिर सीटी बजेगी स्टेजी सजेगा और आली बजेगी अब खेल जमेगा रमजान नाइट करिक्ट का इनकाद जिम खाना में किया गया जिमन में इविन्ट का फाइनल शांदार अंदाज में मनकिद हुआ इविन्ट का फाइनल टीम पाकिस्तान और टीम आस्ट्रेलिया के माबेन खेला गया जो के कांटेदार मुकाबले के बाद आस्ट्रेलिया ने जीत लिया टीम पाकिस्तान की नमाइंदगी शाजरिंद और सारिम सिदीकी ने की जबके टीम औस्ट्रिलिया की नमाइंदगी सैफ मेमन ने की इस मौके पर एक्तामी तक्रीब का भी एहतमाम किया गया जिसमें डियाईजी हैदरबाद पीर महमशा ने बतौर महमाने खास शरकत की जबके महमान ने एजाजी सदर हिदरबाद चेमबर ओफ कॉमर्स अदील सिदीकी सरपरस चेमबर इकबाल बेग सीनियर नाइब सदर नजीम अदीन कुरेशी नाइब सदर ओवैस खान सदर हिदरबाद जिम खाना सलीम कुरेशी काइम मकाम सेकरेटरी असज जुनेजो कनवीनियर स्पोर्ट्स जुल्फिकार युस्फानी मेंबर मैनेजिंग कमिटी प्रफेसर तहाली समेत तीगर थे महमानान को अजरक के ताहिफ पेश किये गए जबके डियाईजी हिदरबाद और अदील सिदीकी ने बैट्स पर दस्तखत किये इस मौके पर केक भी काटा गया और खिलाडियों में इनामाद तक्सीम किये गया अजर्बाद का जिमखाना है जिन्हों ने ये टोनामिट कंडेक्ट कर वाया था इसके अंदर बारा टीमों है सालिया था अलहम दल्दल्ला हम मैं ऐस्टेरिया के तरफ से केरल गादा और उस्टेरिया रएवर चैम्पेन हुई है बहुत खुशिकी बात है और ये भी मैं आपको बता था चलूँक नहीं हम ऑस्टेरिया र जो हम पर आठ बार जो है बन चूपिये this is eighth time that we have become champions of jimkhana हम बहुत शुकर गुजार हैं लोगों के कि वो हमेशा आते हैं हिदरबाद जिम्खाना और यहां रौनक लगी रहती है यह स्पोर्स कमिटी ने रखवाया है cricket tournament जिसका अच फाइनल ले है तो बहुत अच्छा रहा बहुत अच्छा बहुत अच्छा प्राइजिस भी मिले उसके अलावा यह हमाले लिए प्राइड भी है प्राइड की बात है कि हम लोग जो है अलहमदोला इस तरह के इवेंट्स और्गनाईज करते हैं आप सब की वज़ा से